देखो, गेम के अंदर अभीना कोटल का निव इवेंट आया हुआ है, जिसमें 30 की में हमारा कोटल अनलॉक हो जाएगा, तो 30 की तो मेरे पास है, यहां 28 की यहां पर पड़ी हुई है, इसके साथ 1 की मेरे फाइट पास के अंदर पड़ी है, और साथ में 1 की मेरे स्टोरी मोड पड़ी है, और साथ में मेरे पास स्टोरी का सिल्वर भी बहुत सारा पड़ा हुआ है, तो क्या मैं स्पिन करूँ, क्योंकि मुझे यह करेक्र तो डेफिनेट से मिली जाएगा, मतलब मिरे पास इतनी कीश पड़ी हुई है, या मैं सोच रहा हूँ कि मैं लिंक्स के लिए करूँ कि मुझे लिंक्स चाइए मतलब कोटल से भी जादा मुझे लिंक्स चीfar करूगी मेरे मगरें दुन वेपन पड़न मंगर दोनों झरेटर मेरे अनलॉक नहीं और ब्रोट ये मैचमींग देखो ये बारह बारह लेवल लेवल के करेक्टर के साथ कैसे बाय अब देखते हैं मुझे नहीं लगता है इसे हराना पॉसिबल है पर अब गेम में ही पता चलेगा वो तो और साथ में उसके पास सारे के सारे टैलेंट यह देखो भाई आते से ही मार दिया और यह जैट का याला इन्विबिलीटी वाले टैलेंट यूज कर रहा है यह बहुत कम लोग दिखते है याला टैलेंट यूज करते है टाइम क्योंकि एकदम मतलब अगर स्टार्टिंग में एक भी पढ़ गया तुम पर फिर कोई काम का नहीं रहता और इस साडू लग गया भाई अब देखो अरे गुलल टाइम में बनेगा फिरेंब त्वौ झीच्ट भाई कंशन रहा कर दीशेश्ट या अब वो भी बुलवक लेक लेटा अब इसके बुलवक के पास एपिक वैपन है और मेरे पास मेरे ऊपस सारे चलि मेरे पास वह एक चलिंट है reflection a यार मगर देखने जाओं बाइब देखे जाओं इसवे अच्छा गजब की फैक्टर ओओ अरे हैवी भी लग ज़या और क्या मैं जीत सकता हूं भाई वाई क्या है तो गजब डामेज यार बुलवक का ओ सेट इसट इसट नैं नाइण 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 बच भाई बाल बाल बचा सेट यार चला फिर भी महला काफी तो काम करके गया है मेरा बुलवक अब मैं यहां कन्फीज हो कि सार्ज लू या आरन क्लेड लू कि मैं जो भी लोगा उसको सेक्चर दे देगा ये और अगले राउंड में जीतना बहुत मस्किल होगा वैसे भी यार 12 का बुलवक है उसका और मेरा आरन कलेड और तुम अगर देखोगे ना तो उसके बुलवक की हेल्थ मेरे बुलवक से लगभब दो एवाज़ी निहीं और द क्या नामेन कुछ तो भी नाम है वे उस टैलेंट का और मैं पिर भी डॉच करता हूँ मैं बूली जाता हूँ कि म बिना फैक्चर के मैं जीत गया, यह कैसे हुआ? How is this even possible? Perfectly कैसे जीत गया, मैं बुलवक के अगेंस? उसका 12 लेवल का बुलवक था, बबकि सारे करेक्टर भाई, मैं रे चुन्नु मुन्नु करेक्टर क्या, मैं इस चुन्नु मुन्नो आरन क्लाइट से जीत सकता हूँ, उसके सार्ज के अगेंस, देखना पड़े गया, यार, बाकि मेरा भी अगला करेक्टर, अब तो मैं अड्वांटेज में होना, बहले उसका लेवल मुझसे जादा है, मगर मैं अड्वांटेज में हो की नहीं, तुम खुद बताओ, ओ, सिट, सिट, अच्छा हूँ यार, उसके पास वो वाला नहीं है, कमांडो प्रेस नहीं है, सिट, यार, सिट, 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 ओ, नहीं, अपर अटैक्ट, अज़ेट हो गया, ओ, सिट, सिट, भागो, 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 अब ग्रैब, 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 अब लोवर अटैक्ट, ओ, सिट, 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 नहीं, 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 यार, नहीं, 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 नह मेरी हेल्थ का गया कितना जाद है उसके पास 1000 हेल्थ मुझ फे जाद है मैं साइब और मगर बुलवर के लगबग 2000 जाजाती ऑस उसीट भाई आए भाही झाया जीटने दें ऊवा रजोटने उब बाइस के अपर एटेक इतने लग जाते हैं ना ये लिए अब तो ग्रैब हुआ अब तो ग्रैब हुआ ओ लोवर भी लगा अब एक अपर भी लग जा से टीयार नहीं लगा ओ रहा है जीत रहा हूं कि भाई मैंने 12 लेवल वाले करेक्टर्स को हरा दिया अपनी 8 लेवल वाले टीम से ये भाई जैसे कर लिया मैंने ये